हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है Mrinal Ghosh और मेरा YouTube Channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको दिखाएंगे GST रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद first time login कैसे करते, GST का आईडी पासवर्ड कैसे क्रिएट करते, GST certificate कैसे डाउनलोड करते, ये सब कुछ आज हम इस Video में दिखाएंगे। तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। GST रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद सबसे पहले अपना ईमेल आईडी पे एक मेल आ जाएगा, जिधर हमको दिखेगा वेलकम टू GST फैमिली, और इधर नीचे हमको GST नंबर भी दिखेगा और first time login करने के लिए यूज़र नेम और पासवर्ड भी हमको दिखेगा। तो ये सब हमको दिखेगा ईमेल पे। तो सबसे पहले हम ईमेल को ओपन कर लेंगे। ईमेल को ओपन करने के बाद कोई भी एक ब्राउज़र से गूगल पे चला जाएंगे। तो देखिए इधर हम गूगल पे आ गया। गूगल पे आ जाने के बाद हमको GST लिखना पड़ेगा। GST लिख के सर्च करने से पहला वाला जो लिंक इधर आ जाएगा www.gst.gov.in, वही लिंक पे क्लिक कर देंगे तो GST का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, पहला वाला जो लिंक दिख रहा है वही पहला वाला लिंक पे क्लिक कर देंगे, या फिर हम चाहे तो एड्रेस बार में जाके gst.gov.in भी लिख सकते। तो कोई भी एक प्रोसेस से हम GST का वेबसाइट ओपन कर लेंगे। तो देखिए इधर हमको दिख रहा है गुड्स एंड सर्विस टैक्स का वेबसाइट। तो इधर राइट साइड में हमको लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा, वही लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो लॉगिन का पेज इधर आ जाएगा। तो इधर हमको थोड़ा नीचे आना पड़ेगा। नीचे आ जाएंगे तो इधर हमको दिखेगा first time login. इधर मेरे को दिख रहा है if you are logging in for the first time click here to log in. तो हम क्या करेंगे, इधर जो क्लिक here का ऑप्शन दिख रहा है वही क्लिक here ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इधर क्लिक कर देंगे तो first time login का पेज आ जाएगा। तो हम क्लिक here ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए इधर न्यू यूज़र लॉगिन का पेज आ गया। इधर मेरे को सबसे पहले प्रोविजनल आईडी और GSTIN और यूआईएन कोई भी एक डालना पड़ेगा, उसके नीचे पासवर्ड डालना पड़ेगा। तो ये दोनों हमको डालना पड़ेगा। डालने के बाद नीचे जो लॉगिन ऑप्शन दिख रहा है वो लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हमको जो ईमेल से यूज़र नेम और पासवर्ड मिल रहा है वही दोनों हम इधर डाल देंगे। तो देखिए इधर हम यूज़र नेम और पासवर्ड दोनों ही डाल दिया, नीचे कैप्चा भी डाल दिया। ये तीनों डालने के बाद नीचे जो लॉगिन ऑप्शन दिख रहा है वही लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, लॉगिन कर देंगे। लॉगिन कर देंगे तो ऐसा एक पेज आ जाएगा जिधर हमको दिखेगा kindly provide the below information to proceed. तो इधर हमको न्यू यूज़र नेम डालना पड़ेगा। तो अपना हिसाब से हम यूज़र नेम इधर डाल देंगे। डालने के बाद नीचे हमको न्यू पासवर्ड डालना पड़ेगा। जो पासवर्ड हम डालना चाहते हैं वही पासवर्ड डालना पड़ेगा। पासवर्ड डालने के बाद नीचे हमको रिकन्फर्म पासवर्ड करना पड़ेगा। जो पासवर्ड डाला है वही फिर से कंफर्म करना पड़ेगा। तो ये पूरा फिलअप करने के बाद सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, अपना हिसाब से इधर पूरा फिलअप कर देंगे। तो देखिए इधर हम अपना हिसाब से पूरा फिलअप कर दिया। पूरा फिलअप करने के बाद नीचे जो सबमिट ऑप्शन दिख रहा है सबमिट ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए इधर हमको दिख रहा है user name and password have been successfully created, kindly log in using this credential. तो इधर हमको लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के लिए इधर सबसे पहले हमको यूज़र नेम डालना पड़ेगा। यूज़र नेम डालने के बाद पासवर्ड डालना पड़ेगा। दोनों डालने के बाद लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो लॉगिन हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इधर यूज़र नेम और पासवर्ड डाल देंगे जो हम अभी अभी क्रिएट किया है।
तो देखिए इधर हम यूज़र नेम और पासवर्ड डाल दिया, साथ में कैप्चा भी डाल दिया। ये तीनों डालने के बाद लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा, तो हम लॉगिन कर देंगे। तो ऐसा एक पेज आ जाएगा जिधर हमको दिखेगा कोर बिजनेस सिलेक्शन। इधर हमको तीन ऑप्शन दिखेगा, मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर और सर्विस प्रोवाइडर एंड अदर्स। तो ये तीनों के अंदर हमको कोई भी एक सिलेक्ट करना पड़ेगा अपना बिजनेस जो कोर बिजनेस के अंदर जाता है। तो अभी हम ट्रेडर सिलेक्ट कर देंगे क्योंकि अपना बिजनेस ट्रेडर के अंदर जाता है, तो ट्रेडर पर क्लिक कर देंगे। करने के बाद ट्रेडर के अंदर हमको दो ऑप्शन मिल जाएगा, होलसेल डिस्ट्रीब्यूटर और रिटेलर। तो इधर ट्रेडर के अंदर जो ऑप्शन आता है उसमें हमको क्लिक करना पड़ेगा। तो हम अपना हिसाब से अपना जो रिटेलर है उसमें क्लिक कर देंगे। तो ये पूरा हमको अपना हिसाब से सिलेक्ट करना पड़ेगा। सिलेक्ट करने के बाद सबमिट कर देंगे तो ऐसा एक पेज आ जाएगा जिधर हमको दिखेगा वार्निंग के अंदर कि एज पर रूल टेन ए हमको 45 डेज के अंदर बैंक अकाउंट डिटेल्स GST में अपलोड करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, इधर हमको फाइल अमेंडमेंट का ऑप्शन दिखेगा नीचे, वही फाइल अमेंडमेंट ऑप्शन पे क्लिक करके हम बैंक अकाउंट ऐड कर देंगे। तो इधर हमको नीचे जो फाइल अमेंडमेंट ऑप्शन दिख रहा है उधर क्लिक कर देंगे तो बैंक अकाउंट अपडेट का हमको पेज दिखेगा। तो हम फाइल अमेंडमेंट ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो देखिए ऐसा एक पेज आ जाएगा जिधर हमको बैंक अकाउंट का पेज में जाना पड़ेगा। बैंक अकाउंट पेज में चला जाएंगे तो इधर हमको कितना बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं वो हमको डालना पड़ेगा। डालने के बाद ऐड न्यू ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम नंबर डालने के बाद ऐड न्यू कर देंगे तो ऐसा एक पेज आ जाएगा जिधर हमको डिटेल्स ऑफ बैंक अकाउंट भरना पड़ेगा। तो इधर नीचे हमको सबसे पहले अकाउंट नंबर डालना पड़ेगा, उसके बाद टाइप ऑफ अकाउंट सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो इधर से हम टाइप ऑफ अकाउंट सिलेक्ट कर लेंगे। करने के बाद आईएफएससी कोड इधर डालना पड़ेगा। आईएफएससी कोड डालने के बाद गेट एड्रेस कर देंगे तो बैंक का एड्रेस ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके नीचे हमको क्या करना पड़ेगा, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना पड़ेगा। तो इधर हमको बहुत सारे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट का ऑप्शन दिखेगा, तो इसके अंदर हमको कोई भी एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना पड़ेगा। तो हम इधर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देंगे। तो ऐसे ही हम पूरा फिलअप कर देंगे। पूरा फिलअप करने के बाद नीचे जो सेव एंड कंटिन्यू ऑप्शन दिखेगा वही सेव एंड कंटिन्यू करना पड़ेगा। तो देखिए इधर हम पूरा फिलअप कर दिया। अभी सेव एंड कंटिन्यू करेंगे तो इधर हमको बैंक डिटेल्स दिखेगा। दिखने बाद फिर से कंटिन्यू कर देंगे। करने के बाद इधर वेरिफिकेशन का पेज में आना पड़ेगा। वेरिफिकेशन पेज में आने के बाद इधर आई हेयर बाई का लेफ्ट साइड में जो बॉक्स दिख रहा है उधर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद name of authorise signatory select करना पड़ेगा, प्लेस सिलेक्ट करना पड़ेगा। करने के बाद सबमिट विद डीएससी, डीएससी से सबमिट कर सकते या फिर ईवीसी से भी सबमिट कर सकते। तो हम सबमिट विद ईवीसी कर देंगे तो मोबाइल पे और ईमेल पे ओटीपी आ जाएगा। तो उधर से ओटीपी लेके हमको इधर डालना पड़ेगा। ओटीपी डालने के बाद नीचे जो वैलिडेट ओटीपी का ऑप्शन दिखेगा वही वैलिडेट ओटीपी ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो इधर हम ओटीपी डाल दिया, अभी वैलिडेट ओटीपी कर देंगे तो इधर हमको दिख रहा है success, thank you for submission, यानी सबमिशन हो गया, बैंक अकाउंट सबमिशन हो गया। अभी हमको CertificateDownload करने के लिए जो सर्विसेज का ऑप्शन दिखेगा सर्विसेज ऑप्शन पे जाना पड़ेगा। सर्विसेज के अंदर जो यूज़र सर्विसेज का ऑप्शन दिखेगा, यूज़र सर्विसेज के अंदर हमको डाउनलोड व्यू और डाउनलोड सर्टिफिकेट का ऑप्शन दिखेगा, वही व्यू और डाउनलोड सर्टिफिकेट ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। व्यू और डाउनलोड सर्टिफिकेट ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो व्यू और डाउनलोड सर्टिफिकेट का पेज आ जाएगा। इधर हमको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट का ऑप्शन दिखेगा, उसके राइट साइड में डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा, वही डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो डाउनलोड हो जाएगा।
डाउनलोड हो जाने के बाद तो देखिए इधर हमको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। तो इधर हमको सर्टिफिकेट दिख रहा है, तो इधर से हम अपना सर्टिफिकेट देख सकते हैं। सर्टिफिकेट देखने के बाद इधर से हम प्रिंट आउट भी निकल सकते हैं या फिर इसको हम सेव भी कर सकते हैं। तो इसके लिए हमको ऊपर में जाना पड़ेगा। ऊपर में राइट साइड में हमको देखिए डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा। डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक करके हम इसको सेव कर सकते हैं और राइट साइड में प्रिंट का ऑप्शन दिखेगा, वही प्रिंट ऑप्शन पे क्लिक करके हम सर्टिफिकेट का प्रिंट आउट भी निकल सकते हैं। तो ऐसे ही हम बहुत ही आसान तरीके से हम GST में first time login करके GST का certificate download कर सकते हैं। I hope मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और बहुत सारे शेयर करना और मेरे को कमेंट करके बताना कि कैसा लगा। और मेरे चैनल में नए हो तो Subscribe भी ज़रूर करना। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे कोई नया वीडियो के साथ। जय हिंद।